Hello everyone, welcome back to my channel तो आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी अनतर जॉब अपडेट तो आज जो जॉब एक इस निकली हुई है वो है Amazon की और से जो की वन आफ दी बेस्ट कंपनी है वर्ल्स बिगेस्ट कंपनी है Amazon तो यहाँ से जो की हाईरिंग निकली हुई है किस तरीके से अपलाई करना है सारा कुछ इन डीटेल शेयर करूँगी और आपको पता दूँ कि अगर आपको Amazon का जो टेस्ट है वो क्लियर करने में प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पर मैं आपके लिए लाही हूँ एक ऐसी फ्री कोर्स जहां से आप सीख सकते हैं कि आप Amazon का टेस्ट कैसे क्लियर कर सकते हैं किस तरीके से अपलाई करना है सारा कुछ इन डीटेल शेयर करूँगी तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर आपके लिए वीडियो हेलफिल होती है ऐसी और जोब अपडेट जिखने चाहते हैं तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखिए आज की जो हमारी जोब अपडेट है वो है Amazon के और से यहाँ पर जो कि आपका प्रोफाल होने वाला है वो है Amazon seller partner support की और से तो यहाँ पर आपको काम क्या करना है आपको Amazon और इनके जो business partner है उनके बीच में का जो काम होता है वो आपको करना है लो इसमें क्या काम होता है देखिए कोई भी new adaptation आता है या फिर कोई भी new चीज आती है जो Amazon नया कुछ update करता है तो यह directly Amazon क्या करता है कि सारे business partner तक नहीं पहुच सकता है या फिर कोई अगर Amazon की जो partners है business partners है उनको कोई problem होती है या फिर कोई queries होती है तो वो directly Amazon के पास जाकर नहीं बात कर सकता है इसके लिए Amazon appoint करता है अपना seller partner जो की आपके और जो Amazon है इनके बीच में काम करता है मतलब जो आप काम करोंगे वो Amazon और इनके business partner के बीच में रहके काम करने वाले हो इसके अलावा देखिए यहाँ पर आपको comments का record रखना होता है complaints का record रखना होता है transaction का record रखना होता है तो यह सारा कुछ आपको करना होगा इसके record रखने होगे in future अगर कुछ भी problem होता है तो आप यह database रख सकते हो और इसके according आप work कर सकते हो इसके बाद बात कर लेते है eligibility criteria के यहाँ पर क्या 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 eligibility criteria है eligibility criteria में देखिए यहाँ पर आपका graduation होना चाहिए post graduation या graduation क्या है आप यहाँ पर apply कर सकते है English और Hindi दोनों में से कोई भी आती है तो आप यहाँ पर apply कर सकते है मतलब Hindi और English आपको आनी चाहिए fluency आप बोल सको अच्छे से communicate कर सको यह ज़्यादा यहाँ पर mandatory है situation देखिए यह totally work from mom है आप घर पे रहके अपना काम कर सकते हो इसके बाद देखिए यहाँ पर जो की है experience and freshers दोनों ही काम कर सकते है 0-10 years का अगर आपके पास experience है तो आप यहाँ पर apply कर सकते हो नहीं है तो भी आप यहाँ पर apply कर सकते हो यहाँ पर rotational shift हो सकते है day and night के shift हो सकते है listening skill and service oriented तो good communication जो कि आपको चाहिए होगा ताकि आप दोनों में ही अच्छे से बात कर सको जो कि आपका काम होगा Amazon से और इनके जो business partner है इनके साथ आप अच्छे से communicate कर सको इसलिए आपका communication skill बहुत अच्छा चाहिए यहाँ पर देखिए nextries है कि time management आपको आना चाहिए यह जो skill है वो आपके अंदर होनी चाहिए इसके लावा देखिए आपकी listening skill बहुत अच्छी होनी चाहिए क्योंकि देखिए यहाँ पर जो कि है काम है वो work from home हो में तो mostly कोई भी आप से directly बात नहीं करने वाला है आपका काम जोकी है communication और टेलिफोनिक होने वाली है तो इसलिए आपका listening skill बहुत अच्छा होना चाहिए यहाँ पर जो कि meetings होते है guidance होते है तो जो भी आपर कहाँ चाहता है वो अच्छी से आप सुन सको और इस पर अच्छा सा काम कर सको तो इस तरीकी का skill आपके अंदर होना चाहिए तो इसलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी salary कितने रहने वाली है देखिए salary यहाँ पर आपको मिलता है 2,75,000 से लेकिए 4,00,000 पर अनम तक की जो की best है salary इसके बाद देखिए 5 days working है आपका 2 days off होगा यहाँ पर तो 5 days ही सिर्फ आपको work करना है 2 days आपको off मिलता है जो की best चीज है ज्यादा यहाँ पर workload भी नहीं रहने वाला है ज्यादा work pressure भी नहीं रहने वाला है तो इतना आप ध्यान रखिए कि आपको जो hours है वो flexible रहना चाहिए ताकि आप flexibility के साथ काम कर सोको यहाँ पर नाव मैं आपको बताती हूँ यहाँ पर जो की free course है वो कैसे करना है देखिए यहाँ पर selection process में कैसे होता है कि आपका एक test होता है जिसका नाम होता है वर्सेंट test नाव यह जो test होता है यह clear करना को किसी किसी लोगों को बहुत सदा मुश्किल हो जाता है तो यहाँ पर देखिए जो आप में मैं आपको बताऊंगी यहाँ पर जिससे आप apply करोगी वहाँ पर आपको option मिलता है course का इस course पर आप click कर सकते हो and then यहाँ पर basic से question answers आपको आता है easily month में within a month और half month में आपको 15 to 16 days में आपको यह सारा कुछ in detail भेज देते हैं कि यहाँ पर आपको किस तरीके से apply करना है यह जो कि है second round and then third round होता है and then आप directly आप यहाँ पर काम कर सकते हो तो जो Amazon है, Flipkart है, इस तरह की companies है यहाँ पर select होना ही बहुत सदा मुश्किल होता है but once you get selected यहाँ पर बहुत ही अच्छे से you know आप set हो जाते हो क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छे से services मिलते है यहाँ पर जो भी facility है वो भी बहुत ही अच्छे मिलती है you know day by day shop होते जाते हो तो इसलिए यहाँ पर select होना बहुत सदा मुश्किल होता है तो try करिए आप यहाँ पर select हो जाए अच्छे से एक और चीज़ मैं बता दूँ है यहाँ पर कोई भी fees पे करनी की जरुरत नहीं है आपको कोई भी यहाँ पर fees नहीं मांगे जाएंगे free of cost है आप जाके यहाँ पर simply apply कर सकते हो आपको simply उस पर क्लिक करना है डाउनलोड कर लीजी अबल आप अपने डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड करिए तो जो भी आप comfortable हो जो इसा भी काम आप करना चाते हो आप यहाँ पर search करके अपनी काम धून सकते हो और वन मोर थिंग आपका जो resume है वो बहुत ही अच्छा रखिए यहाँ पर strong रखिए तो resume कैसे strong बनाना है देखिए यहाँ पर जो कि आपको skills मांगी गई जैसे कि communication skill यहाँ पर मांगी गई है यहाँ पर और भी जो भी चीज़े listening skills जो कि मांगी गई है यह सारे चीज़ आप अपनी resume में जरूर upload करें यूरो उसमें आप edit करें और जो भी हैंपर requirement है वो try करें करें कि आप अपने resume upload करें वो resume attach करें अगर आपके पास कोई भी certificate है या आपने कहीं काम किया है या कोई भी आपको experience है तो वो भी जरूर mention करें जो भी हैंपर चीज़े मांगी गई है make sure करें कि वो आप थोड़ा highlighting रखे आपका जो number होगा name number address जो कि होता है especially your number उसको आप पहले resume के starting में ही डाल दे अगर in case अगर आपका यह चुकी है select होता है तो जो HR होगा उसको ज़्यादा problem नहीं होगा कि आपका number ढूणने में आपको contact करने में तो आपका email ID और आपका number दोनों ही आप you know front में रखें ताकि जब भी अगर वो आपका resume read करके हो जाए तो उसको ज़्यादा problem नहीं हो और वह directly अपसे contact कर सके तो इस बात का आप जरूर ध्यान रखें इस तरीके से आपना resume प्रेपार करेंगे तो यह जादा आपके लिए helpful होगा update करके डालिए date और जो भी होता है उससे भी आपको update करना होता है ध्यान रखें यह सारा कुछ update करके तेन यहाप अप अप्लोड कर सकते हैं या फिर आप सेंड कर सकते हैं तो यहीं जो कि यहापर basic से process है अब जल्दी घइकर गर बाय बाय प्रेप्स